तो हाँ भाई लो क्या हाल चाले सब बड़ी आ है ना सैमसंग बहुत ही जल्दी एक न्यू 5G स्मार्फोन लाँच करेगा जिसका नाम है सैमसंग गैलेक्सी एप 23 5G यह सीरीस का स्मार्फोन है आपको रिसेली इंडिया में देखने को मिलेगा और सैमसंग ने ओफिसेली लाँचेट कंफर्म कर दिया है और कुछ फीचर्स भी ओफिसेली कंफर्म किया है जो इस वीडियो में आपको बताऊंगा Samsung ने कुछ features confirm किया है बट इस वीडियो में Galaxy Ape 23 5G का full features आपको बताऊँगा मतलब इस phone में आपको क्या features देखने को मिलेगा ये smartphone इंडिया में कब launch होगा और कितने price में launch होगा तो Samsung का ये smartphone 20,000 के अंदर में देखने को मिल जाएगा मतलब बहुत ही चल दी 20,000 के अंदर में Samsung के Ape 23 के दरब से आपको new 5G smartphone देखने को मिलेगा तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं और इस phone को बारे में जान लेते हैं तो भाई लोग मेरा नमें शौरूप और आप देखे टेक सुतर हैं तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं पहले बात करेंगे इस phone का design and build कोटी आप design देख सकते हैं यह design आपको देखने हो मिल जाएगा इसका back sir के design एक्चुल में मुझे बहुत ही बढ़ी लगा क्योंकि यहाँ पर आपको एक simple design देखने हो मिल जाएगा इसका camera के design भी बहुत ही बढ़ीया है इस phone का back sir के design आपको बढ़ीया मिलेगा but phone sir के design मुझे बढ़ीया नहीं लगा यहाँ पर आपको चीन बढ़ीया मिल जाएगा पदला चीन देखने हो मिलेगा उसको लोगे कोई भी problem नहीं है एक चीज मुझे बढ़ीया नहीं लगा यहाँ पर आपको इनिफेटी यू डिस्प्ले मिलेगा यह phone जिस surprise में launch होगा और जिस time में लाँच हो रहा है उस time में यहाँ पर आपको central पंचल camera देना चाहिए था या camera का design side में देना चाहिए था बट वही U-type का notch यहाँ पर आपको देखने हो मिल जाएगा जो बहुत ही पूराना design है तो यह चीज मुझे बढ़िया नहीं लगा और डिस्प्ले की बात करते हैं यहाँ पर भी हल्का downgrade देखने हो मिलेगा यहाँ पर 6.6 इंच का FHD Plus डिस्प्ले मिलेगा और जहाँ पर आपको 120Hz का refresh item लेगा यह भी बढ़िया काम किया है Samsung ने बट यह डिस्प्ले IPS डिस्प्ले नहीं होगा I think यहाँ पर आपको मुझे जो लगता है यहाँ पर आपको TFT डिस्प्ले मिलेगा और TFT डिस्प्ले उधना बढ़िया नहीं होता है यह लिक इंफर्मेशन है Samsung ने अभी तक confirm नहीं किया है यहाँ पर आपको कौन सा टाइप का डिस्प्ले मिलेगा मुझे नहीं लगता है Samsung इहाँ पर IPS डिस्प्ले पोवेट करेगा वही TFT पैनल पोवेट करेगा कैमेर की बात करते हैं इस फोन की बैक साइड में 50MP का मेन कैमेर में लेगा 8MP काल्टोइट और 2MP का मेकोलेज मिल चाहिए और सिल्पी कैमेर की बात करते हैं इसको लेके अभी तरक कोई इंफर्मेशन आया नहीं है मेरी से यहां소드 पर आपको 8MP का सिल्पी देखने को मिल सकते हैं कुछ लिउक हिसा आप Нपी का सिल्पी आया मिलता है तो मेरी साप से डाउन गेट है अब हैवेड पर आपको 13MP का सिल्पी कैमर कोवेट करना चाहिए आभी ओ पोवेट करना करता है जो जो फीचर्स देखने को मिलता है सैमसें केमरे में उस सभी फीचर्स यहां पर भी आपको मिल जाएगा जैसे सूपर सुलो मोशन, टाइम लैप्स, सैमसें का वान टेक अप फीचर्स और इस फोन की बैक केमरे सा 4K वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हैं जो बढ़िया बात है, एक्च्वल में सैमसें केमरा बढ़िया होता है तो यहां वर भी आपको अच्छा क्वाटिक केमरा मिल जाएगा तो भाई लोग सैमसें के आपको मी स्मार्फोन को पर मैं आपके लिए वीडियो ले के आता हूँ तो इस टाप का वीडियो पाने के लिए प्लीज कर देना, नोटिस में बेल को अल क्लिक करना और इस वीडियो को प्लीज लाइक करना भाई को इस थारा सपोर्ट करना, मैं आपके लिए और भी वीडियो ले क्या हूँगा जो आपके लिए काफी उस पुरोगा तो चले वीडियो में आगे बरते हैं इस फोन का प्रोसेसर सैमसंग ने बड़िया पोवाइट किया है यहाँ पर सैमसंग का खुद का चिपसेट नहीं मिलेगा थैंक गॉड यहाँ पर आपको स्नापड़कन 750G का चिपसेट मिलेगा यह चिपसेट थोड़ा सा प्रोड़ना है फिर भी आपको बड़िया प्रफ्रोमेंस देखने को मिल जाएगा आप हाइपको गेम खेल जाकते हैं आपको अच्छा कासा प्रफ्रोमेंस मिलेगा और यह स्मार्टफोन दो रैम बेंड के सा लांच होगा 6GB, 120GB 8GB, 120GB और यहां पर आपको आइधिंग हाइब्री सिमसार मिलेगा और यह स्मार्टफोन एंड़ोड 2L के साथाएगा जो बहुत ही बड़िया बात है और यहां पर यहां पर सैमसंग 1UI 4.1 देखने हों मिलेगा और इस फोन में आपको साइड बार्फोर फिंगर बेंड मिल जाएगा फेस अलों का फीचर्ज मिलेगा और सबसे अच्छी बात है यहां पर आपको 3.5 जैक भी मिल जाएगा ठैंक गट मिल रहा है और इस फोन में आपको 5000GB का हिूज बैटर मिलेगा और जहां पर आपको 25 बार्ट का फास्टर्ज का सपोर्ट मिलेगा बर बॉक्स में I think मुझे लगता है फिप्टी नॉट का एक नॉर्मल चार्चा मिलेगा देखिए प्राइज की बात करते है नाइंटी और मोबल के लीक किसाब से इस फोन का बेज बिरेंट मतलब 6GB आने 120GB का प्राइज 17 से 18,000 गे अंदर में लाँच हो सकता है सैमसंग का हर स्मार्टफोन का प्राइज थोना सा महेंगा होता है तो ये भी ज्यादा प्राइज में लाँच होगा और ये स्मार्टफोन आपको only flip card में लेगा क्योंकि एप सीरीज का स्मार्टफोन only flip card में मिलता है सैमसंग इसका launch date भी confirm कर दिया है 18 March में ये स्मार्टफोन flip card में launch हो जाएगा सैमसंग इस फोन को उन लोग को टार्गेट करेगा जो लोग सैमसंग का फोन पसंद करते हैं एक ब्रैंड वैल्य पसंद करते हैं ओ सभी यूजरी इस फोन को बाई करेंगे और इस फोन के बाड़े में अगर आपका कोई भी कोस्ते ने आप कोमेंट में पूछ सकते हैं और भाई के वीडियो अगर प्लेजर से यूस्फिल हुआ है और इस ट्रव के वीडियो पाने के लिए फिलीज प्लिज Stan को सबस्क्काइब करेंगे भाई को सपर्ट करना वीडियो को प्लीज लाइक करदेना फिर से मुलागात हुँए एक निउव इंट्रेस्टिंग बढ़ बाइ